हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल hindi स्टूडेंट show पर आप सभी का स्वागत है। आज हम लेकर आए हुए हैं हंड्रेड वर्ड पर मिनट की डिक्टेशन ITI test paper. आप लोगों को इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे दूं कि ITI test paper यह आखिरी टेस्ट पेपर है। इसके बाद आप लोगों के टेस्ट पेपर समाप्त किए जाते हैं। आप लोग जो पुराने टेस्ट पेपर है उनको पढ़िए और रिवीजन कीजिए और एग्जाम के लिए आप सभी का best of luck. डिक्टेशन start हुई तीन सेकंड बाद, रेडी स्टार्ट। महोदया, जहाँ तक योजनाओं का सवाल है, हमारा उद्देश्य यही है गरीब हमारी योजनाओं में अधिक से अधिक लाभ उठाएं। इसलिए हमने जो निर्देश राज्य सरकारों को दिए हैं उसमें हमने यही रखा है कि अधिक से अधिक लोग हमारी योजनाओं का लाभ उठाएं। और भी कई तरह के कार्यक्रम हम चला रहे हैं। मैंने शुरू ही में कहा है कि ये योजनाएं हमने शुरू की हैं और उनके फल धीरे धीरे मिल रहे हैं। फिर भी हमने कभी दावा नहीं किया है कि हमने सारी समस्याओं का हल कर दिया है। हमने प्रयास ज़रूर किया है और लगातार कर रहे हैं और हम उम्मीद करते हैं कि आपका अगर सहयोग होगा तो हम इन समस्याओं का समाधान करने में बहुत हद तक कामयाब हो सकते हैं। पैरा, आपने रेडियो की चर्चा की। रेडियो में इसका प्रसारण करते हैं। मौसम के बारे में उन्होंने एक पैमाना बनाया हुआ है। पाँच डिग्री से नीचे जब पारा गिरता है तो वे कहना शुरू कर देते हैं कि अब शीतलहर चलने वाली है। मैंने मौसम विभाग के लोगों को बतलाया था और उनसे मैंने सवाल किया कि यह पैमाना किस आधार पर बनाया गया है। आप मेरी राय से सहमत होंगे कि सर्दी हो या गर्मी, इसमें तो शीत या लू से ऐसे ही लोग मरते हैं जिनके पास कोई रहने के लिए घर नहीं होता, पहनने के लिए कपड़े नहीं होते। वे बेचारे कहीं फुटपाथ पर सोते हैं, भिखारी हैं। वे रेडियो कहाँ से सुनेंगे।
लेकिन फिर भी मैंने मौसम विभाग से कहा कि उनको चेतावनी देने के लिए आप क्या कर रहे हैं? तो उन्होंने बताया कि जब पारा पाँच डिग्री से नीचे आ जाता है तो हम रेडियो से शीतलहर आने की चेतावनी देते हैं। उनके मापदंड के अनुसार शीतलहर ना भी हो, अगर उनके पास पहनने के लिए कपड़े नहीं हैं, रहने के लिए घर नहीं हैं, तो भी वे लोग इतनी सर्दी में भी मर सकते हैं। उन्होंने इस बात को माना कि इस बारे में वे विचार करेंगे कि किस प्रकार से गरीब लोगों को सर्दी या गर्मी के कारण मौत से बचाया जाए। यह जो मापदंड अभी बना हुआ है उसको बदलने के बारे में भी विचार कर रहे हैं। पर श्रीमन, आप और हम सभी जानते हैं कि इन सब का कारण केवल गरीबी ही है, लेकिन आज इसका कोई राजनीतिक लाभ उठाने का प्रयत्न नहीं कर रहा है। यह तो सभी पार्टियों की समस्या है। इसके लिए मात्र उपाय यही है कि लोगों को खराब मौसम से बचाने के लिए अधिक से अधिक रेन बसेरे बनाए जाएँ, जहाँ कम से कम उन्हें अपनी जान से हाथ ना धोना पड़े। इसके लिए मैंने सुझाव दिया है कि एक आयोग कठिनाइयों से जूझने के लिए बनाया जाए, जो इन सभी बातों पर गौर करे और उनके उपाय सुझाए। एक माननीय सदस्य ने कहा कि आयोग बनाने से कोई फ़ायदा नहीं होता, बल्कि आयोग पर खर्चा होगा। Full stop.